हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको क्या बताऊंगा कि जैसे कि हम कभी भी फ्रेम को रिप्लेस करते हैं तो कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जिनको हम नहीं लगाते हैं और डायरेक्टली हम क्या करते हैं, फ्रेम में फोल्डर लगा देते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, हमें इन सभी चीज़ों को लगाना है, ठीक है। बेसिकली ये जो अपना ये जो देख रहे हो आप, जो मैं इस पार्ट्स को हटा रहा हूँ, ये अपने सेंसर के लिए होता है, ठीक है। प्लास्टिक का पार्ट्स होता है, ये लगाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसके बिना अपना सेंसर काम नहीं करता है। ये हमें लगाना बहुत इंपॉर्टेंट और ज़रूरी है, तो हमें इसे लगाना है। साथ ही इसमें जब बैक साइड में आप देखोगे तो इसमें ब्लैक टेप लगी होती है, जिससे कि लाइटिंग वगैरह का रिफ्लेक्टर इसमें ना पड़े और अपना सेंसर जो प्रॉपरली वर्क करे, ठीक है। तो इसलिए जो टेप होती है, इस टेप को भी हमें बेसिकली इसे हटा के इसमें और इसमें हमें पेस्ट करना है, या आप ब्लैक टेप कोई और भी ले सकते हो अगर आपको ये नहीं मिलती है तो। ये आपने लगा दिया है। और ऐसी काफ़ी मतलब चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो आप नहीं लगाते हो अपने इसमें मतलब फ्रेम में, और कोई सा भी फ्रेम आप रिप्लेस करते हो तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ये सिल्वर के आप ये देख रहे हो, ये क्या है, अपने फोल्डर के लिए होते हैं। अगर फोल्डर अपना थोड़ा बहुत पंच करता है हल्का मोटा, तो उसके लिए ये जो लगाए होते हैं, इसे सेफ्टी प्रोटेक्शन होती है, दबाव में भी प्रोटेक्शन मिलती है, गिरने से प्रोटेक्शन मिलती है। तो ये भी हमें लगाना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हम इसको बेसिकली वन बाई वन इनको रिमूव कर रहे हैं और इनको सभी को हम क्या है, जैसे एज it is उसमें से हमने हटाया है उसी तरीके से हम इसको न्यू फ्रेम में लगा लेंगे, ठीक है। और ऐसी काफ़ी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जो आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा और आप उनको लगाओगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा भी मिलेगा और काम करने में भी मज़ा आएगा, ठीक है। तो हमने अब इनको भी लगा लिया है, वन बाई वन इनको सभी को लगा लेना है। और ये चीज़ें आप थोड़ा करना जिससे कि आपको मतलब इम्प्रूव मिलेगा, अपने काम में भी इम्प्रूव मिलेगा और आपको बेनिफिट भी होगा, ठीक है। और हर चीज़ का फ़ायदा होता है। और इसके बाद में आप देख सकते हैं जो जाली होती है, इस जाली को आप लगाओ, कई बार क्या करते हैं बंदे भूल जाते हैं, जाली नहीं लगाते, तो जाली को भी अपने को लगाना है और जाली को क्लीन करके लगाना है, नीट एंड क्लीन, ठीक है। और इसके बाद में स्पीकर होता है, ईयर स्पीकर, इसको सभी लगाते हैं, लेकिन ईयर स्पीकर जो ये जो नीचे आप देख रहे हो जाली, इसको नहीं लगाते हैं गलती से, ठीक है। इसे डस्ट वगैरह इसमें जाने का रिस्क होता है, तो इसको भी अपने को इस तरीके से पेस्ट करना है और फिर ही इसके बाद में अपने को ईयर स्पीकर को लगाना है, ठीक है। बाकी ये देख सकते हो कैमरे के लिए प्रोटेक्शन के लिए अपने को ये दे रखा है टेप, इसको भी अपने को लगाना है। ये कूलिंग के लिए भी होता है, थोड़ा टच वगैरह ना हो और अपना कैमरा प्रोटेक्ट रहे, दबाव ना आए, इस कारण से भी इसको लगाया जाता है। अब फ्रेंड्स इसको भी हमने लगा लिया है यहाँ पर, ठीक है। थोड़ा सा ग्लू लगा के और इसको जो हमने हटाया था, रिमूव किया था, तो इसको भी एज it is हमने इसमें लगा लिया, ठीक है। और वॉल्यूम वगैरह जो आप ये देख सकते हो, यहाँ पर भी सिल्वर के कुछ अपने को टिप्स दे रखे हैं, इन सबको भी अपने को वन बाई वन इधर से रिमूव करके और इनको लगा लेना है, ठीक है। और ये जो वॉल्यूम के देख रहे हो ना आप, और ये आप देखिए माइक के लिए प्रॉपरली, ठीक है, इसको भी हमें इसे पेस्ट करना है। इससे होता क्या है कि जो अपने माइक होता है उससे वॉइस जो होती है अपनी क्लियर जाती है बिल्कुल, ठीक है, और प्रॉपरली मतलब आवाज़ अपने या तो कम ज़्यादा का मतलब कोई पंगा नहीं होता है। तो ये कंपनी अपने को बेसिकली कुछ टेक्निक्स के लिए ये चीज़ें लगा के देती है, तो बिना टेक्नोलॉजी के तो कोई चीज़ होती नहीं है। अब ये स्पीकर के लिए देख सकते हो आप, रिंगर के लिए इधर भी मतलब प्रोटेक्शन है और इधर भी प्रोटेक्शन है। ये बेसिकली डस्ट के लिए होती है और अपनी जो आवाज़ होती है ना उसका बेस वगैरह ठीक है, इसलिए ये दोनों चीज़ें, दोनों जो आप देख सकते हो जाली, ये अपने को प्रॉपरली आगे पीछे लगा देना जिस तरीके से हमने लगा दिया है, ठीक है। अब इसके आगे हमने इसमें वॉल्यूम पत्ते वगैरह जो भी है एक्स्ट्रा इंटरनल पार्ट्स हैं वो सभी हमने लगा लिए हैं। अब कुछ पार्ट्स हैं क्योंकि वॉल्यूम पत्ते वगैरह सबको लगाने होते हैं और थोड़ा सा टेप हमने इसमें लगा लिया है और ये टेपें आप लगा लेना क्योंकि इससे क्या है अपने जो फोल्डर के और मेन पत्ते का जो मतलब ग्राउंड लेवल होता है ना, ग्राउंड टच वगैरह ना हो इसलिए। और अब ये ऊपर देख सकते हो आप ईयर स्पीकर के यहाँ पे एक मतलब हॉल बना होता है, तो इसको क्या है कंपनी पैकिंग करके रखती है इस तरीके से। तो इस पैकिंग को भी अपने को एज it is इसमें लगाना है। ये मतलब कुछ टिप्स जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स बता रहा हूँ जो कि 99% बंदे नहीं करते हैं और जल्दबाजी में अपना काम करने की कोशिश करते हैं। तो जल्दबाजी में अपने को काम नहीं करना है, फ्रेम अपने को चेंज करना है, प्रॉपरली चेंज करना है, ठीक है। अब इसके बाद में फ्रेंड्स नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो हम अपने को फ्रेम को इस तरीके से कम्प्लीटली देखना होता है। अब ये जो ये रिंगर है ना, रिंगर के यहाँ पे अपने को डबल टेप लगी होती है, इन इसको बिल्कुल एज it is इस तरीके से हम हटा लेंगे और यहाँ पर एज it is जैसे प्रॉपरली फिक्स होता है उसी तरीके से लगा लेंगे। इससे क्या होता है, जब हमारा रिंगर बॉक्स हम इसमें फिक्स करेंगे ना, तो फिक्स करने के बाद में वो एकदम पैक हो जाएगा, उसकी साउंड इधर उधर बाहर नहीं जाएगी, कहने का मतलब ये है। और प्रॉपरली अपना साउंड मतलब अच्छा आएगा और स्पीकर वगैरह फटेगा नहीं, ऐसी प्रॉब्लम अपने को देखने को नहीं मिलेंगी, ठीक है। बेसिकली रिंगर के लिए तो अपने को बहुत प्रिकॉशन करनी होती है, ठीक है। तो हमने ये लगा दिया है। तो रिंगर बॉक्स में इधर से देख सकते हो यहाँ पर भी डबल टेप है, तो इसको जब हम फिक्स करते हैं यहाँ पर डबल टेप लगा रखी है इन्होंने, तो इस तरीके से मतलब प्रॉपरली मतलब बेस साउंड मतलब फिक्सिंग इसका हो जाएगा। तो ये भी अपना काम हो गया है, ठीक है। अब इसके बाद में नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो क्या है कि आपको फ्रेंड्स ये पूरा फ्रेम देखिए हमने कम्प्लीटली इस समय कर दिया है। इसमें एक चीज़ और बाकी है जो फ्रंट लेवल पे आप देख सकते हो, ये जो ब्लैक ब्लैक लग रहा है ना, ये भी अपने को लगाना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो अपना फोल्डर है वो ये बेसिकली डिस्प्ले के लिए होते हैं सभी चीज़, प्रोटेक्शन के लिए। डायरेक्टली उसमें नहीं, फ्रेम में टच नहीं होता है, अपना रिफ्लेक्टर टूटने का ज़्यादा रिस्क होता है, तो इसलिए थोड़ा सा क्या है वो नरम हो जाता है, थोड़ा सा उसको प्रोटेक्शन मिल जाती है। तो ये सभी चीज़ें हमें लगानी है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और ये टिप्स जरूर अपनाना और वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। Thank you दोस्तों।